रेलवे में पुरानी पेंसन को बहाल करने की मांग को लेकर रेल करमी लगातार अंदोलन कर रहे हैं दो दिनों तक रेलवे करमचारी देश भर में गुप्त मतदान कर अपनी मांगों से सरकार को अबगत करा रहे हैं आज पटना जक्षन और राजेंदर नगर टर्मिनल पर रेलवे करमचारी ओने गुप्त मतदान किया और सरकार को चिताबनी दी कि अगर पुरानी पेंसन बहाल नहीं होती है तो एक दीन के लिए रेल चक का जाम कर दिया जाएगा कि अगर एक जिन के लिए अरजआल पर जाएगी और इसके लिए सभी करमचारी के द्वारा सरकार को यानितम देने का काम कर दीने का कर दिये। जिसके द्वारा हम उनको अबगत करा है कि पुराना पेंशन हमारा अधिकार है और करमचारी इतने दिन काम करने के बार ही उनको पेंशन नहीं मिल पाती है तो बड़ा दुरभाग क्या बात होता है चुकि निव पेंशन अस्की में करमचारीों का मातर 2000-3000 पर ही दिया जाता ह जो कि उनके चलाबा है कि उनका बेतनमान कुछ है और मातर 2000-3000 में भर चलाना नहीं हो पाता है पेंशन से जो बढ़ापे का एक बहुत बड़ा सहारा मिलता है और वो सहारा आज नहीं मिल पा रहा है तो हम उनके लिए विरोध कर रहे हैं और सरकार को अबगत करा रहे है कि कि भारती रेल इस अस्कीम के खिलाप है और अगर भारती रेल के करमचारियों को प्रहाना प्रेंसर बाहल नहीं किया गया तो एक दिन के लिए पूरे भारत भरस में रेल का चक्का जाम कर दिया जाएगा और इसके समर्थन के लिए आज 20 और 22 अंतीवी ने इसका समर्थन करके भार्व सरकार को हम लोगों की दिया कर यापन फांस होगे और भार्व सरकार पर ये दवाब बनाएंगे कि हमारी पुरानी पिंसान स्किम को पुर्णा बहल किया जाए अगर नहीं होगा तो निश्ची तुरूप से इस भार रेल का चक्का बिल्कुल जाम होगा